हलो बच्चो, दहन और ज्वाला के तीसरे भाग में आपका फिल से स्वागत है, आशा है आप इस पाठ के पहले और दूसरे भाग को देख चुके हैं और समझ चुके होंगे, आपने देखा होगा घर में या किसे उद्योग धंदे में उश्मा उर्जा के श्रोत के लिए लक इंधन कहलाते हैं, अर्थात, वैसे पदार्थ जिनका हम उश्मा उर्जा के स्रोत के रूप में उपियोग करते हैं, उन पदार्थों को इंधन कहते हैं, जैसे लकडी, कोईला, गुबर का गोईठा, केरोसिन तेल, एलपीजी गैस, इत्यादी क्या इंधन को आदर्ष होना चाहिए? इंधन के आदर्ष होने की क्या शर्दे हैं? एक आदर्ष इंधन वह है जो अधिक उश्मा उत्पन करता है, जिसका ज्वलन ताप ना तो अधिक होता है और ना ही कम, जो सस्ता और सुगमता पुर्वक उपलब्ध होता है, तथा जो अधिक अपशिस्ट पदार्थ नहीं छोड़ता है इसके साथ ही जिसका परिवहन एवं संग्रह करना आसान होता है यदि ये सारी शर्तें एक इंधन पूरी करता है तो वह इंधन आदर्श इंधन कहलाता है हमने देखा विभिन प्रकार के इंधनों का हम उपयोग करते हैं इन सभी इंधनों के भौतिक अवस्था के आधार पर हम इन्हें ठोस, द्राव या गैस में वर्गिक्रित कर सकते हैं अर्थात वैसे इंधन जिनकी भौतिक अवस्था ठोस होती है वे ठोस इंधन कहलाते हैं जैसे कोईला, गोबर का गोईथा, लकडी, इतियादी वहीं वैसे इंधन जिनकी भौतिक अवस्था द्रौव होती है वे द्रौव इंधन कहलाते हैं जैसे केरोसीन तेल, पिट्रोल, डीजल, इत्यादी वहीं पर वैसे इंधन जिनके भौतिक अवस्था गैस ये होती है वे इंधन, गैस इंधन कहलाते हैं जैसे LPG गैस अब हम चर्चा करेंगे इंधन की दक्षता के बारे में इंधन की दक्षता इंधन के उश्मिय मान के रूप में व्यक्त की जाती है किसी इंधन के एक किलोग्राम के पूर्ण दहन से उश्मा उर्जा के जितनी मातरा प्राप्त होती है उसे इंधन का उश्मिय मान कहते हैं इंधन के उश्मिय मान का मातरक कीलो जूल प्रती किलोग्राम होता है विभिन इंधनों के उश्मेमान इस प्रकार है गोबर के उपले का उश्मेमान है 6,000 से 8,000 किलो जूल प्रती किलो ग्राम लकडी का उश्मेमान है 17,000 से 22,000 किलो जूल प्रती किलो ग्राम कोईला का उश्मेमान है 25,000 से 33,000 किलो जूल प्रती किलो ग्राम पिट्रोल, डीजल तथा मिट्री का तेल का उश्मिय मान है 45,000 किलो जूल प्रती किलो ग्राम मिथेन का उश्मिय मान है 55,000 किलो जूल प्रती किलो ग्राम जैव गैस का उश्मिय मान है 35,000 से 40,000 किलो जूल प्रती किलो ग्राम वहीं हाइड्रोजन का उश्मे मान है एक लाख पच्चास हजार कीलो जूल प्रती कीलो ग्राम बच्चों आपने देखा दिये गए इंधनों में उश्मे मान के आधार पर सबसे अच्छा इंधन हाइड्रोजन है लेकिन हम अपने दैनिक जीवन में हाइड्रोजन का उपयोग नहीं कर सकते हैं इसका कारण है यह आवाज के साथ एक आएक पूरा जल जाता है अब हम जानेंगे इंधन के दहन का पर्यावरन पर क्या प्रभाव पड़ता है इंधन के दहन से हानिकारक उत्पाद प्राप्त होते हैं आप जानते हैं कि इंधन का उपयोग प्रति दिन किया जाता है इंधन के उपयोग के बगेर हम एक दिन भी नहीं रह सकते परंतु इंधन का बढ़ता हुआ उप्योग हमारे पर्यावरन पर हानिकारक प्रभाव डाल रहा है इंधन के दहन से कई हानिकारक उत्पाद बनते हैं जैसे कुछ उत्पाद इस प्रकार है पहला लकडी, कोईला, पेट्रोल, इत्यादी बिना जले कार्बन के कर्ण छोड़ते हैं ये खतरनाक प्रदूशक हैं और दमा जैसे श्वास रोग उत्पन करते हैं दूसरा यदि दहन के दोरान इंधन को प्रचूर मातरा में ऑक्सिजन प्राप्त नहीं होता है तो यह कार्बन मोनो अक्साइड जैसी खतरनाक गैस उत्पन करते हैं जो विशैला होता है श्वासवन द्वारा इसे ग्रहन करनने से मनुश्य का दम घुटने लगता है तथा उसकी मृत्यू भी हो सकती है तो अब आप समझ गए होंगे कि बंद कमरे में कोईला जला कर सोना क्यों खतरनाक होता है तीसरा उत्पाद है वायू की पर्याप्त उपस्थिती में इंधन के दहन के फल स्वरूप पर्यावरन में कार्बन डायोकसाइड गैस उत्पन होती है किन्तु पेड़ पौधे की कमी के कारण वातावरन में कार्बन डायोकसाइड की मातरा लगातार बढ़ रही है यह विश्व उष्णन या ग्लोबल वार्मिंग का एक प्रमुख कारण है विश्व उष्णन या ग्लोबल वार्मिंग किसे कहते हैं? बच्चों, दिन प्रतिदिन प्रिथ्वी के तापमान में विश्व उष्णन या ग्लोबल वार्मिंग कहलाता है इससे हीम नदे पिघलने लगते हैं और समुद्र का जल अस्तर भी बढ़ जाता है तटिये छेत्र बाढ़ ग्रस्थ हो जाते हैं ये छेत्र अस्ताई रूप से जलमगन हो सकते हैं अगला हानिकारक उतपाद है अम्द जिवाष्म इंधन के जलने से वायू में उपस्थित नाइटोजन तथा सल्फ़र के ऑक्साइड जब वर्षा के जल में घुलते हैं तो अम्द बनाते हैं वर्षा के जल के साथ अम्द का प्रिथ्वी तक गिरना ही अमलिये वर्षा या एसीड रें कहलाता है यह अमलिय वर्षा, मिट्टी, फसल, भवन इत्यादी के लिए बहुत हानिकारक है अब हम जानेंगे जलने पर प्रात्मिक उपचार कैसे की जाए बच्चों सबसे पहले जले भाग पर ठंधा पानी 10 से 20 मिनट तक डालिए उसके बाद जले भाग पर ठंधक प्रदान करने वाला लोशन जैसे बर्णोल या जिसमें एलोवेरा हो उसे लगाईए इसके साथ ही जले अस्थान को साफ एवं सूखे सूती वस्त से ढख दें जिससे संक्रमन का खत्रा ना हो इसके साथ ही चिकित्सक अर्थात डॉक्टर्स से सला अवश्य लीजिए तथा आग लगने पर फोन नमबर 911 पर डाल कीजिए आईए अब हम अंत में पूरे पाठ को संछेप में दोहराते हैं हमने सीखा वायू में जलने वाले पदार्थ को दहनशील पदार्थ कहते हैं दहन के लिए आउश्यक ज्वलन ताप के साथ साथ दहनशील पदार्थ एवं वायू दोनों की उपस्थिती अनिवार्य है इसके साथ ही हमने सीखा ज्वलन ताप वह नियूंतम ताप है जिस ताप पर कोई पदार्थ जलना आरम कर देता है आग की उत्पती के लिए आउश्यक तेन शर्टों में से एक या अधिक को हटा कर आग को नियंतरित किया जा सकता है जलती हुई गैसों के छेत्र को ज्वाला कहते हैं ज्वाला का मध्य भाग अर्थात दिप्त छेत्र चमकीला होता है यह भाग कारबन के कम जले कणों के कारण चमकता रहता है ज्वाला के सबसे बाहरी छेत्र अर्थात अदिप नीला छेत्र का ताप उच्छतम होता है इंधनों की दक्षता उसके उश्मियमान के रूप में व्यक्त होती है उश्मियमान को कीलो जूल प्रती कीलो ग्राम के मातरक में व्यक्त करते हैं इसके साथ ही हमने सीखा इंधन के अपोर्ण दहन के फल स्वरूप कार्बन मोनोकसाइड गैस उत्पन होती है जो विशैली गैस है कोईला, डीजल एवं पिट्रोल के जलने से सलफर एवं नाइट्रोजन के ओकसाइड गैस बनते हैं जो वर्षा के जल में घुल कर अमल बनाते हैं ये अमल वर्षा जल के साथ जमीन पर गिरते हैं जिसे अमलिय वर्षा या एसी ड्रेन कहते हैं